एक्सप्रेस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने delhi के प्रगति मैदान स्थित I T P O complex पहुंचकर हवन पूजन किया। इसके बाद P M Modi I T P O complex के निर्माण कार्य में लगे श्रमिकों से मिले और शॉल ओढ़ाकर उनका सम्मानित किया। कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पेश किया। केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने को लोकसभा में मंजूरी मिल गई। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि चर्चा के बाद अविश्वास प्रस्ताव पर बहस की तारीख का ऐलान करेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का मथुरा दौरा, बांके बिहारी मंदिर पहुंचे सी एम योगी आदित्यनाथ। मंदिर पहुंचकर विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की। बड़े भक्ति भाव के साथ भगवान के दरबार में मत्था टेककर पूजा अर्चना की। सी एम ने किया मंदिर व आसपास के क्षेत्रों का निरीक्षण। और सी एम योगी ने वृंदावन के रामकृष्ण मिशन हॉस्पिटल में शुरू हुए कैंसर रोगियों के लिए लाई गई पेट सीटी स्कैन मशीन का फीता काटकर उद्घाटन किया। वहीं इस मौके पर रामकृष्ण मिशन के स्वामी कालिदास महाराज ने सी एम योगी का स्वागत किया और उन्हें रामकृष्ण मिशन हॉस्पिटल की व्यवस्था के बारे में जानकारी भी दी। वहीं मुख्यमंत्री ने रामकृष्ण मिशन हॉस्पिटल को गरीबों के लिए बड़ी उपलब्धि बताया और साथ ही सी एम ने जनसभा को भी संबोधित किया। कहा कि हॉस्पिटल सच में नर सेवा करके नारायण सेवा करता हुआ दिखाई देता है। सी एम योगी ने कहा कि जिस तरह से बीमारियां बढ़ी है उसी तरह से सरकार में भी सुविधाओं को बढ़ाया गया है। वहीं सी एम ने जिला प्रशासन के साथ बाढ़ को लेकर भी समीक्षा बैठक की है। सी एम योगी ने पूरे इलाके का हवाई सर्वेक्षण किया है, जहां से सी एम ने मथुरा में आई बाढ़ का जायजा लेते हुए लोगों पर आई आफत का निरीक्षण किया है। सी एम योगी ने कारगिल युद्ध के शहीदों को नमन किया है और कहा है कि हर नागरिक को सुरक्षा की गारंटी देश के विकास के लिए सरकार काम कर रही है। विषम परिस्थितियों में कारगिल युद्ध लड़ा गया था। और सी एम योगी ने कहा कि आतंकियों को हमारे सैनिकों ने खदेड़ा था और आज नए भारत के निर्माण का काम जारी है। शहीदों के परिवार को पचास पचास लाख दिए गए, परिवार के एक एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी गई और शहीद के नाम से एक सड़क का नामकरण किया गया। कारगिल विजय दिवस के मौके पर देहरादून के कार्यक्रम का आयोजन किया गया है देहरादून में और इस मौके पर सी एम पुष्कर सिंह धामी ने शहीदों की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी है और देश के सुरक्षा में शहीदों के योगदान को याद किया है।
हरियाणा के सी एम मनोहर लाल ने कारगिल विजय दिवस पर ट्वीट किया है और कहा है कि कारगिल विजय दिवस पर मां भारती के वीर सपूत कारगिल नायकों को मैं कोटि कोटि नमन करता हूं। उन्नीस सौ निन्यानवे में अद्वितीय युद्ध कौशल का प्रदर्शन करते हुए हमारे वीर सैनिकों ने पाकिस्तानी सैनिकों को घुटनों पर ला दिया था। punjab के मुख्यमंत्री भगवंत मान का ट्वीट, हमारे वीर जवानों ने टाइगर हिल की चोटियों पर तिरंगा झंडा फहराकर दुश्मनों को बता दिया था कि जब तक भारतीय जवान डटे हुए हैं कोई भी भारत की तरफ बुरी नजर से नहीं देख सकता है। और कारगिल दिवस के मौके पर उन्होंने शहीदों को नमन किया। राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने कारगिल युद्ध में हुए शहीद को श्रद्धांजलि अर्पित की। राज्यपाल ने कहा कि कारगिल युद्ध के दौरान भारतीय सेना ने अदम्य साहस, शौर्य और रणनीतिक कौशल का प्रदर्शन किया था और इस विजय अभियान में भारतीय सेना के कई शूरवीरों ने देश के लिए अपना बलिदान दिया, जिसमें देवभूमि uttarakhand के कई वीर सैनिक भी शामिल थे। बागेश्वर में कारगिल दिवस धूमधाम से मनाया गया और इस मौके पर क्रॉस कंट्री, प्रभात फेरी व बाईपास मंडलेसेरा के क्रॉस कंट्री दौड़ का आयोजन किया गया। तहसील परिसर में शहीद स्मारक स्थल पर जिले के सभी अधिकारियों ने शहीदों को पुष्प अर्पित करते हुए उन्हें याद किया और नमन किया। शहीदों के बलिदान को भी याद करते हुए वीर नारियों को भी इस दौरान सम्मानित किया गया। यू सी सी पर काम अंतिम चरण में चल रहा है। delhi से देहरादून पहुंचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यह बात मीडिया से कही है। सी एम धामी ने कहा कि जल्द ही कमेटी ड्राफ्ट सरकार को सौंपने वाली है, जिसके बाद जो वैधानिक कार्य होंगे उन्हें किया जाएगा। मसूरी के सेंट जॉर्ज कॉलेज में फुटबॉल महाकुंभ का आगाज हुआ है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की पत्नी गीता धामी ने इसका शुभारंभ किया है। उन्नीस सौ बहत्तर में स्वर्गीय जैकी गुप्ता मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट की शुरुआत हुई थी। दरअसल जैकी सेंट जॉर्ज कॉलेज के छात्र थे और एक शानदार फुटबॉल खिलाड़ी भी थे। मौसम विभाग ने uttarakhand के पांच जिलों के लिए दो दिन तक भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के निदेशक विक्रम सिंह के मुताबिक छब्बीस और सत्ताईस जुलाई को पांच जिलों में तेज बारिश हो सकती है, जिसके तहत नैनीताल, चंपावत, चमोली, पिथौरागढ़ और बागेश्वर में बहुत तेज बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने बाकी अन्य जनपदों में भी बारिश की आशंका जताई है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने प्रदेश के कई जिलों में अगले चार दिन तक बारिश जारी रहने की संभावना जताई है और इस दौरान पहाड़ी इलाकों में सतर्कता बरतने की भी सलाह दी गई है। वहीं भूस्खलन के चलते कहीं कहीं सड़कें बंद होने की भी स्थिति बन सकती है। नदी नालों के आसपास रहने वालों को भी सतर्क रहने की उनसे अपील की गई है।
कारगिल विजय दिवस चमोली में भव्य तरीके से मनाया गया है और डी एम हिमांशु खुराना सहित तमाम लोगों ने कारगिल शहीदों के चित्रों पर माल्यार्पण करते हुए श्रद्धा सुमन अर्पित किए हैं। पुलिस एवं एन सी सी जवानों ने शहीदों को सलामी दी है। uttarakhand राज्य के पचहत्तर और चमोली जनपद के ग्यारह रणबारू बाकुरों ने अपनी शहादत दी थी। बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग जोशीमठ से एक किलोमीटर आगे बोल्डर व मलबा आने से बंद हो गया है और इस दौरान दोनों ओर से वाहनों की लंबी कतार लग गई है। वहीं मौके पर हाईवे साफ करने के दौरान जे सी बी में बोल्डर गिर गया और हाईवे को साफ कराने का कार्य जारी है। टिहरी में भारी बारिश के कारण पहाड़ी से आए मलबे की चपेट में तीन आवासीय भवन आए हैं और किसी प्रकार की कोई जनहानि नहीं हुई है। मलबे में दबने से कुछ पशु हानि होने की सूचना है। भूस्खलन की घटना दिन में होने के कारण लोग आनन फानन में घरों से बाहर निकल गए। आसमानी आफत से चकराता भी बेहाल है। भारी बारिश कई इलाकों पर कहर बरपा रही है। हरिपुर कोटी इछाड़ी मोटर मार्ग पर खेरवा के पास भारी बारिश के चलते एक मकान में मलबा घुस गया है, जिसमें एक मवेशी की मौत हो गई है। साथ ही कई वाहन मलबे में फंस गए हैं। मकान में रखा सारा सामान मलबे के नीचे दबकर खराब हो गया। पहाड़ों में भारी बारिश लगातार हो रही है, जिससे नदी नाले उफान पर बने हुए हैं। जनजीवन पूरी तरह से प्रभावित है। वहीं केदार घाटी में बारिश से राष्ट्रीय राजमार्ग फाटा से आगे देर रात से बाधित चल रहा है। राजमार्ग बाधित होने से दोनों ओर तीर्थ यात्रियों व वाहनों की लंबी कतारें लगी रही है। साथ ही बारिश ने मंदाकिनी का जलस्तर भी बढ़ा दिया है। uttarakhand में चार धाम इस समय जोरों पर चल रहा है और लेकिन मौसम लगातार बाधा बनाता हुआ नजर आ रहा है, जिसके कारण से चार धाम में लोगों का आना अब कम हो चुका है। आई जी गढ़वाल का कहना है कि पिछले दिनों से यात्रियों की संख्या काफी कम हुई है, लेकिन फिर भी लोग चार धाम यात्रा पर जा रहे हैं। पहाड़ों में जारी बारिश के बाद अब बीमारियों का ग्राफ भी बढ़ने लगा है, जहां जल जनित रोगों के मरीजों की संख्या उपजिला चिकित्सालय विकास नगर में बढ़ी है। वहीं डॉक्टर डेंगू फैलने का खतरा भी जता रहे हैं। गंगा के उद्गम स्थल देवप्रयाग में महज दो किलोमीटर की दूरी पर शराब की दुकान खोले जाने से सौड़ गांव के ग्रामीण में भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। ग्रामीणों ने प्रशासन को चेतावनी दी है, अगर तीन दिन के भीतर शराब की दुकान यहां से नहीं हटाई गई तो ग्रामीण का प्रदर्शन उग्र रूप ले लेगा।
सावन के पवित्र माह पर विकास नगर के कैनाल रोड में शिव महापुराण की शुरुआत हुई और इससे पूर्व भव्य कलश यात्रा भी निकाली गई है, जो कि कथा स्थल से शुरू होकर कैनाल रोड से मुख्य बाजार होते हुए कथा स्थल पर संपन्न हुई है। और इस दौरान कशल कलश यात्रा का जगह जगह पर लोगों ने भव्य स्वागत किया है। बम बम भोले के जयकारे से माहौल गुंजयमान रहा। नोएडा में मूसलाधार बारिश हुई है, जिसके बाद शहर के अलग अलग इलाकों में जलभराव देखने को मिला है। सेक्टर बेरासी अंडरपास जलमग्न हो गया है। नोएडा एक्सप्रेसवे फिल्म सिटी के पास भारी जलभराव की स्थिति देखने को मिल रही है और अन्य सेक्टर बासठ के साथ दर्जनों इलाकों में जलभराव से लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जबलपुर में एक तेरह साल के मासूम बच्चे की करंट लगने से मौत हो गई है। घटना विजयनगर थाना इलाके के कौशल्या एग्जॉटिक अपार्टमेंट की है, जहां पर मासूम बच्चे की मौत से अपार्टमेंट में रहने वाले लोगों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। वहीं पुलिस मामले की जांच कर रही है और बिल्डर पर कार्रवाई की मांग भी इस दौरान की जा रही है। ग्वालियर पुलिस ने डॉक्टर का अपहरण कर फिरौती वसूलने वाले तीन अपहरणकर्ताओं को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने पकड़े गए आरोपी से वारदात में इस्तेमाल मोटरसाइकिल, एक देशी कट्टा और दो जिंदा कारतूस भी इस दौरान बरामद किए हैं। और इसी बीच वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। सीधे लिए चलेंगे delhi, जहां पर I T P O complex का उद्घाटन कार्यक्रम है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल है। दिखाते हैं आपको।
कलितैकान्तं कलये सुदुरन्तं करुणावरुणालय चरणं विजितरणं शरणं करुणावरुणालय चरणं विजितरणं शरणं यामो यमिनं शरणं कृतमत सुवितरणं जय जय सुरवर पूजित जित दानव कलभ सुरवर लंबोदर दर हर हर कलभ।
और delhi से लाइव तस्वीरें ये देख रहे थे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं संगम एक्सप्रेस की ओर। देवबंद में उप जिलाधिकारी संजीव कुमार के नेतृत्व में जे ई एन के सिंह और उनके टीम ने मौके पर पहुंचकर अवैध कॉलोनियों पर बुलडोजर की कार्रवाई की। कारगिल विजय दिवस पर पच्चीसवीं वर्षगांठ के अवसर पर सेना के पुंछ ब्रिगेड द्वारा रजत जयंती दौड़ का आयोजन किया गया।
हिमाचल प्रदेश के जिला मंडी में छह मील के पास भूस्खलन आने से chandigarh मनाली नेशनल हाईवे बंद हो गया। भूस्खलन से छह मील के पास हाईवे बंद हुआ और हाईवे से मलबा हटाने का कार्य शुरू कर दिया गया है और अभी हाईवे बहाल होने में समय लग सकता है। ग्रेटर नोएडा के लड़पुरा गांव में दो पक्ष आपस में भिड़ गए। दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई और इस दौरान फायरिंग की भी बातें सामने आ रही है। मामले में पुलिस ने बारह लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, साथ ही कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। मथुरा में तीन साल पहले बच्चे के दुष्कर्म के बाद हत्या में दोषी को फांसी की सजा सुनाई गई है। ए डी जे विशेष पॉक्सो रामकिशोर तीन की अदालत ने मंगलवार को यह फैसला सुनाया है। दोषी पर एक दशमलव तीन शून्य लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। सजा होते ही पुलिस दोषी को जेल ले जाएगी। कुरुक्षेत्र में आई फ्लू तेजी से फैल रहा है। कुरुक्षेत्र के लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल के ओ पी डी में साठ से सत्तर फीसदी मरीज इसी रोग से प्रभावित हैं। नेत्र रोग चिकित्सक डॉक्टर अनीता ने बताया कि दवा के साथ साथ सावधानी बरतने की भी जरूरत है। उन्होंने कहा कि ओ पी डी में साठ से सत्तर प्रतिशत मरीज इसी बीमारी से जुड़े हुए आ रहे हैं। फिरोजाबाद में आगामी त्योहार को लेकर प्रशासन अलर्ट, जिसको लेकर प्रशासन ने जनपद के विभिन्न स्थानों पर यातायात सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया और इसी क्रम में एस पी सिटी सर्वेश मिश्रा और डिप्टी एस पी कमलेश कुमार ने निर्धारित रूट का जायजा लिया। मुहर्रम त्योहार व जुलूस सकुशल संपन्न कराने के लिए नगर के प्रमुख स्थानों का निरीक्षण किया गया। सितारगंज कोतवाली में आगामी त्योहार के मद्देनजर अहम बैठक हुई है। मुहर्रम को शांतिपूर्ण संपन्न कराने को लेकर क्षेत्राधिकारी ओम प्रकाश सिंह और तहसीलदार जगमोहन त्रिपाठी के नेतृत्व में एक बैठक हुई है और वही बैठक में शहर के सभी धर्मों के गणमान्य लोग भी शामिल हुए हैं। साथ ही साथ बैठक में सभी धर्मों के लोगों ने अपने अपने सुझाव भी रखे हैं। श्रावस्ती में बारिश के बाद उफान पर राप्ती नदी। बारिश से राप्ती नदी का बढ़ा जलस्तर खतरे के निशान से नब्बे सेंटीमीटर ऊपर राप्ती नदी और पानी आने से महली भिनगा मार्ग कटा। जलस्तर बढ़ने से दर्जनों गांवों में घुसा पानी। बागपत में आई जी एल कंपनी की गैस पाइपलाइन फटी। यमुना नदी में गैस पाइपलाइन फटी। गैस पाइपलाइन फटने से यमुना नदी में तूफान और सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे पुलिस अधिकारी। अधिकारियों ने गांव के लोगों को किया अलर्ट और छपरौली थाना क्षेत्र के जगसा गांव का पूरा मामला। हिमाचल प्रदेश में बारिश ने मचाई तबाही। हिमाचल के शिमला में हुआ भूस्खलन और रामपुर के कंधार गांव में भूस्खलन। भूस्खलन से दो घर और स्कूल क्षतिग्रस्त, कई मवेशियों के बह जाने की भी खबर। और इसी बीच वक्त एक छोटे से ब्रेक का।